यहां के इस्थानी लोगों के मुताविक अठारेवी सदी के लोग यहां पर भूके मर रहे थे फिर एक पादरी ने यहां पर तीन दिन तक मनत मागी तो उसकी दुआ की बजह से यहां मचलियों की बारिश होती है ऐसा वहां के इस्थानी लोगों का मानना है कुछ सेंटिस्ट के मुताविक यहां ऐसा वाटर स्पॉट की वजह से होता है क्योंकि यह वाटर स्पॉट समुद्र पर बनते हैं समुद्र के पानी में मचलियां होती है और यह वाटर स्पॉट समुद्र से उड़ता हुआ उपर बादल में चला जाता है